जस्त दो दीन पहले आईपेड 10 जनेशन रिलीज हुआ और ओनेस्ट लोग बहुत लोगों को यह वाला जो आईपेड ता पसंद नहीं आया बहुत सरे टेक रिवियोर जो था उनको भी पसंद नहीं है और जो नॉर्मल यूजर थे जो लोग पर्चस करने वाले थे वो लोग को पसंद नहीं है कि कि कमेंट शेशन में आप लोग के जितने भी सारा कमेंट पढ़ रहा हूँ ना मैक्सिमम लोग ऐसा है जो लोग यह डिवाइस को स्किप करना चाहते है कि वो लोग का जो एक्सपेक्टिशन था उस लेबल तक जो आइपेट 10 जनेशन है उस हाइप को मैच नहीं कर पाता है और बहुत लोगों का यह भी कहना है कि आईपेट 9 जनेशन अगर आप लोग अभी के टाइंग में भी पर्चस करता हो ना तो एक बेटर वैली फॉर मनी या फिर एक बेटर प्रोड़क्ट हो जाता है अगर हम लोग आइपेट 10 जनेशन से कंपेर करें तो ओनेसली जो चीज है वह हम लोग थोड़ा अच्छे से एक्सपें करके बताते हैं यह आप लोग अगर कोई से भी डिवाइस करने का सोच र देखने को मिल रहे हैं 4GB अपग्रेड हुआ है वह हम लोग को देखने को में अच्छा है उसके वाइफाय-फाइफाइ-स बीडे डर हो जाते इसके साथ हम लोग को 5G कनेक्टिवीटी डेखने को मिल है जो अबाला मॉडल था लेकिन जो बेस वाला वेला वे नी इसके बाद हम लोग देखते हैं जो चार्जिंग पोर्ट था वह अम लोग को जो लाइकनिंग पोर्ट से हटके युस्बी सी पोर्ट देगे लोगे मिला यह चीज काफी जादा बेटर हुआ क्योंकि अभी कर दाएम में युस्बी सी पोर्ट होना काफी जादा अच्छा है क्योंकि आपकर एक आइपैड पोर्ट कर रहो ना तो आपका घर पे में गैरेंटी से बता रहो एक युस्बी सी पोर्ट वाल एक मोबाइल रहेगा तो एक्जैकल लोग सेम चार्जर को यूज़ करते हैं अपना आइपैड को भी चार्ज कर सकते हो तो यह चीज भी काफी स सब्सक्राइब यहां तक कोई सब्सक्राइब लेकिन इसके आप लोग समझ रहे हो कहां आइपैड नाइन जनेशन हम लोग को 30,000 में देखने को मिल रहा है और यह जो आइपैड के जो बेस वाला वेरियंट रहता है न वह हमें सब्सक्राइब को जादा टार्गेट करता है क्योंकि कोई सब्सक्राइब जो अपना डेवाइस रहता है उसके लिए इतना ज़हाधा पैसा स्पेंड नहीं करना साथ है। वो चाहता है कि मिनिमाम से मिनिमाम हम लोग पैसा स्पेंड करें और जो भी डिवाइस हम लोग प्रचस करंगा हो बेटर वैलू अम लोग को प् और यह चीज काफी सथा अच्छा हुए कि एपल वालों ने जो आइपड 9 जनेशन है उसको ओफिशियली सेल कर रहा है इसको डिसकंटीनियू स्टेल अभी तक नहीं कीगा क्योंकि वो लोगों को भी यह चीज़ पाता है कि 30,000 में हम लोगों को आइपड 9 जनेशन देखने को सकते हैं लेकिन अगर एक बड़ा परस्पेक्टिव यूज अगर आप लोग देखोगा ना तो उसी 45,000 के आज पांस हम लोगों को आइपड मीनी 6 भी देखने को मिल रहा है और उस प्राइसेज में आइपड मीनी 6 बेटर वैली फॉर मनी प्रोडक्ट हो जाता है क्योंकि उसके अंदर हम लोगों को मिल रहा है जो हम लोगों को आइफोन 13 में यूज हुआ था तो ओविसली एक बेटर प्रोजेसर देखने को मिल रहा है उसके बाद आइपड मीनी 6 को जो साइज है और यूज करने में भी अच्छा है का भले ही कोई सभी गेमर उसके जो साइज है पसंद आजाए इस वहां पकर बहुत घंटों ते गेम भी खेल सकते हैं और एक स्टुडेंट के लिए अच्छा है कि इतना साथ चोटा डिवाइस है तो इसली आप लोग बैग में या फिर पोकेट में करीकर के किसी भी जगा पर लेकर जा सकते हो तो आप लोग खोदी सू मैं जो डिवाइस से अभी जो मेरा वासबर कर रहा हूं या फिर रेकोड वगार करता हूं या फिर गेम फ़हा लोगार केलता हूँ जो जितने भी साए मेरा विडियो Videos रहता है मैं एडि एडिट वगरा करता हूं उसके लिए अच्छा से प्रूसरण होने की जरुवत ह तो यह दिवैस को मैं इतना टाइम से यूज कर रहा हूँ, लेकिन कोई सभी परफ़ोमेंस में इस अभी तक मुझा आइपड मीनी 5 में देखने को नहीं मिलता है, और आइपड 9 जेनरेशन तो बस हम लोग का लास्ट यार ही लॉंच हुआ है, कोई से प्रोब्लम उसमें भी अब लोग को जो परसेल एक्सपिरियंस है वो पूछ आप लोग हरेक का जो रिविव रहेगा ना वह बहुत सदा पॉजिटिव ही रहेगा, यूकि नाइन जेनरेशन एक बहुत ज़दा अचाड़ी वैसे है, आपको कोई आस पास में कोई जानने वाला है अगर परचेस कर क्यों परचेस करोगे, आइपाड में 6 में आप लोग के A15 चिप देखने को मिल रहा है और आइपाड एर 5 के अंदर हम लोग के M1 चिप देखने को मिलता है, जो अभी तक का Apple का सबस्यादा पारफुल प्रोसर था, लेकिन वो भात अलग है कि अभी के ताई में iPad Pro 22 के अंद परचेस करोगे, और बहुत सारे बिटर प्रोसर वाले डिवाइस भी है वहाँ पर, या फिर अगर आप लोग के इतना प्रोसर से कोई से फरक नहीं पड़ता है, तो iPad 9 जिनेशन भी आप लोग देखने, उसके अंदर A13 चिप देखने में मिलता है, परफॉमेंस आप 10 जिनेशन से बेटर डिवाइस आपको देखने को मिलता ही है, और इस चैनल का कम से कम 80 पासन से ज्यादा भी हो ऐसे है, तो लोग वीडियो सो देखते है, लेकिन इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो आप लोग को सब्सक्राइब करते हैं, उससे मुझे किया उनको लाइक और सब्सक्राइब कर,